वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O A R O by study for civil services. तो आज का जो टॉपिक है वो है सीमावर्ती देश। ठीक है, सीमावर्ती देशों के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं कि भारत के निकटतम पड़ोसी देश पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश और श्रीलंका है। ठीक है, और भारत की स्थलीय सीमा उत्तर में चीन, नेपाल, उत्तर पश्चिम में अफगानिस्तान, पश्चिम में पाकिस्तान, पूर्व में बांग्लादेश तथा म्यांमार और उत्तर पूर्व में भूटान से मिलती है। आगे बढ़ते हैं कि पश्चिम में पाकिस्तान तथा पूर्व में बांग्लादेश के साथ भारत की जो सीमाएँ हैं ये कृत्रिम अथवा मानव निर्मित हैं। ठीक है, इसके अलावा जो छह देश हैं अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान और म्यांमार के साथ भारत की सीमाएँ प्राकृतिक हैं। ठीक है, अभी देख लेते हैं, ये देखिए याद रखिएगा कि जो पश्चिम में पाकिस्तान और पूर्व में बांग्लादेश, इन दोनों के साथ जो रेखाएँ हैं वो मानव निर्मित हैं, सीमाएँ वो मानव निर्मित और कृत्रिम है, बाकी सबके साथ जो है वो प्राकृतिक है। प्राकृतिक सीमा कैसे, ये देख लीजिए, उत्तर में आपका हिमालय, दक्षिण पूर्व में बंगाल की खाड़ी, दक्षिण में हिंद महासागर, दक्षिण पश्चिम में अरब सागर, ये भारत की प्राकृतिक सीमाएँ निर्धारित करते हैं। तो ये जो छह देश हैं इनकी प्राकृतिक सीमाएँ कहीं हिमालय, बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर, अरब सागर के द्वारा ये निर्धारित की गई हैं, ये प्राकृतिक सीमाएँ हैं। और पश्चिम में पाकिस्तान और पूर्व में बांग्लादेश के साथ ये मानव निर्मित सीमाएँ जो हैं, कृत्रिम सीमाएँ निर्धारित हैं। आगे देखते हैं, भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रे, रेखा जो है अध्यारोपित सीमा है। ठीक है, सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री है। सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री क्या होती है, तो ये जो मतलब ऐसी सीमा होती है जो किसी जो किसी बाह्य शक्ति द्वारा आरोपित की जाती है। ठीक है, किसी बाहरी शक्ति के द्वारा। तो ये कैसे, जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो ग्रेट ब्रिटेन के द्वारा ये सीमा अध्यारोपित की गई की गई थी और इस रेखा को रेडक्लिफ रेखा कहते हैं। ठीक है, भारत पाकिस्तान के मध्य की सीमा रेखा को रेडक्लिफ रेखा कहते हैं। ठीक है, ये ग्रेट ब्रिटेन के द्वारा अध्यारोपित की गई है, ये सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री का एक उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, समुद्र पार भारत का सर्वाधिक निकटतम देश श्रीलंका है, जो एक पाक जलडमरू मध्य, जिसको स्ट्रेट कहते हैं, पाक स्ट्रेट द्वारा ये भारतीय मुख्य भूभाग तमिलनाडु से पृथक होता है। यह बंगाल की खाड़ी को गल्फ ऑफ मन्नार से जोड़ता है। ठीक है, तो इसकी चौड़ाई लगभग चौंसठ से एक सौ सैंतीस किलोमीटर है और इसका जो नामकरण हुआ था वो मद्रास प्रेसिडेंटी प्रेसिडेंसी के जो उस समय में गवर्नर थे रॉबर्ट पाक, उनके नाम पर किया गया है। ठीक है, तो भारत और श्रीलंका के बीच में जो आ, सीमा रेखा है वो पाक स्ट्रेट, पाक जल जलडमरू मध्य के द्वारा वो निर्धारित की जाती है। आगे देखते हैं, भारत म्यांमार के मध्य हिमालय की उत्तर पूर्वी श्रेणियाँ अराकान योमा, नागा पटकाई स्थलीय सीमा बनाती हैं। ये भारत को इरावदी नदी द्वारा म्यांमार से अलग करती हैं। तो म्यांमार से कैसे अलग होता है भारत? ये इरावदी नदी के द्वारा। ठीक, तो ये भी आपकी प्राकृतिक सीमा रेखा का एक उदाहरण है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, ये यहाँ पे सिक्किम की सीमाएं तीनों देश क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से मिलती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिक्किम एक ऐसा प्रदेश है जिसकी सीमा रेखा नेपाल, भूटान और चीन तीनों से मिलती है। इसी प्रकार बंगाल, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश और लद्दाख, अफगानिस्तान, चीन, पाकिस्तान की सीमाएं तीन देशों से मिलती है। सिक्किम की किससे किससे? नेपाल, भूटान, नेपाल, भूटान और चीन से। ठीक, वहीं पे पश्चिम बंगाल की नेपाल, भूटान और बांग्लादेश से, और लद्दाख की अफगानिस्तान, चीन और पाकिस्तान से। ठीक, जो त्रिपुरा राज्य है ये उत्तर, पश्चिम और दक्षिण, त्रिपुरा राज्य जो है देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। त्रिपुरा राज्य उत्तर, पश्चिम और दक्षिण में तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। अंततः इसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। जो त्रिपुरा राज्य है वो लगभग तीन, उत्तर में, पश्चिम में और दक्षिण में बांग्लादेश से घिरा हुआ है। इसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्थित है। नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत और पाकिस्तान के बीच प्रारंभ सम्मिश्र संवाद प्रक्रिया कंपोजिट डायलॉग प्रोसेस के तहत वार्ता हेतु छह मुद्दे निर्धारित थे, जिसमें सरक्रीक की समुद्री जल सीमा, सिंधु नदी के जल का बंटवारा, अंतर्गत तुलबुल वेलूर बैराज तथा नियंत्रण रेखा पर सैन्य दलों का विनियोजन शामिल था। ठीक है, तो ये रही कुछ डिटेल आपकी। और।